Good morning everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए। आर ओ ए आर ओ की टेस्ट सीरीज चल रही है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, सब्सक्राइब कर सकते हैं आप Civil Services Study चैनल को, और Telegram चैनल से भी जुड़ जाइएगा। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर इस टेस्ट तक पहुँच सकते हैं। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर, ठीक है। दो पेपर होते हैं इसमें, जीएस का और दूसरा होता है हिंदी का। साठ प्रश्न हिंदी के आते हैं और एक सौ चालीस प्रश्न आते हैं जीएस के। मेरिट इन दोनों को मिलाकर बनती है, ठीक है। यानी टोटल दो सौ क्वेश्चन हो गए हिंदी और जीएस के मिला के, और दो सौ नंबर के ही वन थर्ड की माइनस मार्किंग है। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निदेशक तत्वों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यानी राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की बात हो रही है। भारत के राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता अनुच्छेद चौवालीस में है क्या? कृषि एवं पशुपालन का आधुनिक एवं वैज्ञानिक आधार पर संगठन अनुच्छेद अड़तालीस में, न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण अनुच्छेद पचास। बताइए कौन सा सही है इनमें, सुमेलित है? तो बिल्कुल अनुच्छेद चौवालीस भी सुमेलित है, अनुच्छेद अड़तालीस भी सुमेलित है, पचास भी सुमेलित है, सारे सुमेलित हैं, डी है इसका आंसर। तो अनुच्छेद चौवालीस की बात करेंगे तो भारत के राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता को सुरक्षित करने का प्रयास करना, ठीक है। अनुच्छेद अड़तालीस में कृषि और पशुपालन को आधुनिक एवं वैज्ञानिक आधार पर दृष्टिकोण करना, ठीक है, संगठित करना। और क्लॉज भी इसके साथ साथ याद कर लीजिए, अड़तालीस के ए में क्या है, पर्यावरण की सुरक्षा और सुधार करना तथा देश के वनों एवं वन्य जीवों की रक्षा करना अनुच्छेद पचास में। राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के लिए कदम उठाना। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से लेकर अनुच्छेद इक्यावन में नीति निदेशक सिद्धांत हैं, कौन सा किसमें है ये पूछ लेता है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस विकल्प के दोनों देश लाल सागर के साथ सीमा बनाते हैं? तो ब्लैक रेड सी, रेड सी के साथ सीमा बनाने वाले देश कौन कौन से हैं? मिस्र है लेकिन बुल्गारिया नहीं है तो एलिमिनेट हो जाएगा, और यमन है लेकिन ओमान नहीं है तो एलिमिनेट हो जाएगा, सीरिया और इजराइल एलिमिनेट हो जाएगा, सऊदी अरब और मिस्र दोनों हैं, ठीक है, इजराइल नहीं है तो ए के दोनों हैं तो ए हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए सऊदी अरब, अरेबिया और मिस्र, ये हैगा रेड सी, और रेड सी में सऊदी अरेबिया सीमा बनाता है, यमन बनाता है, सूडान बनाता है, इजिप्ट बनाता है, जॉर्डन बनाता है, इजराइल बनाता है, इजराइल बनाता है सॉरी, ठीक है, और इरिट्रिया बनाता है, जिबूती बनाता है, ओमान नहीं बनाता है, ठीक है, इजराइल बनाता है लेकिन सीरिया नहीं बनाता है।
ओमान नहीं बनाता है, यमन बनाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, भूमध्य सागर से कौन कौन से देश लगे हैं और काला सागर से कौन से लगे हैं, लाल सागर से कौन से लगे हैं, ठीक है, एरल सागर से कौन से लगे हैं, ये सब पता होना चाहिए। एड्रियाटिक सागर से कौन कौन से लगे हैं। चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो निम्नलिखित में से कौन सा देश भूमध्य सागर तक नहीं फैला है? प्रश्न पूछने के तरीके कुछ भी हो सकते हैं कि भूमध्य सागर तक नहीं फैला है, या तटीय सीमा बनाता है या नहीं बनाता है, ठीक है। तो मेडिटेरियन तो इससे ले कई बार ट्रिक बना चुके हैं हम, जो पश्चिमी एशिया के देश हैं, तो इस, ठीक है, से और ले, मतलब तुर्की, इस इजराइल से सीरिया और ले लेबनान होगा, जॉर्डन नहीं होगा। तो भूमध्य सागर से सीमा बनाने वाले पश्चिमी देशों में अगर बात करें वो हैं तुर्की, सीरिया, लेबनान और इजराइल। नंबर फोर पर आ जाइए। यदि हम काला सागर का भ्रमण करें तो पाएंगे कि निम्नलिखित में से किस एक राष्ट्र की तटीय सीमा उससे नहीं लगती है। प्रश्न पूछने का तरीका बदल गया है और प्रश्न मांग वही चीज़ की कर रहा है। तो काला सागर से जो तटीय सीमा बनाते हैं देश या जो लगे हैं उनकी ट्रिक है, राम राम बोलोगे तो रशियन क्रेन और ट्रक से जाओगे। राम नाम मतलब रोमानिया और रशियन मतलब रूस, क्रेन मतलब यूक्रेन, ट्रक होता तो तुर्की हो जाता, इटली इसमें नहीं होगा तो डी कट जाएगा। तो ट्रिक है, राम नाम बोलोगे तो रशियन क्रेन और ट्रक से जाओगे। राम नाम मतलब रोमानिया, बोलोगे बुल्गारिया, रशियन रूस, क्रेन यूक्रेन, ट्रक हो गया तुर्की और जाओगे हो गया जॉर्जिया। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। विकल्प के कौन से राष्ट्र एड्रियाटिक सागर से जो है सीमा बनाते हैं, बताइए। देखिए मोंटेनेग्रो है एड्रियाटिक सागर से सीमा बनाने वाला, ओमान नहीं है तो एलिमिनेट हो जाएगा, फ्रांस नहीं है, क्रोएशिया अल्बानिया है एलिमिनेट हो जाएगा, और इटली है, स्लोवेनिया है, क्रोएशिया है, ये तीनों हैं। लेबनान, जॉर्डन, सीरिया ये तो हो गए भूमध्य सागर वाले। तो इटली, स्लोवेनिया, क्रोएशिया ये है एड्रियाटिक सी। इटली बनाता है, अल्बानिया है, स्लोवेनिया है, क्रोएशिया है, Montenegro, Herzegovina, Herzegovina, Bosnia and Herzegovina, ठीक है, बोस्निया हर्जेगोविना और मोंटेनेग्रो, ठीक है, Albania, Italy, Slovenia, Croatia. Slovenia एक, क्रोएशिया दो, इटली तीन, अल्बानिया चार, मोंटेनेग्रो पाँच और बोस्निया हर्जेगोविना छः।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता? कौन सा अनुच्छेद है ये? अनुच्छेद उन्नीस नहीं है, अनुच्छेद बत्तीस नहीं है, बताइए इक्कीस या बाईस? इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद इक्कीस, यानी निजता का अधिकार। तो संविधान में, भारतीय संविधान में जीवन के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी में रखा गया है और भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्कीस यह कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। इंपॉर्टेंट है ये बड़ा, इस बार भी यूपीएससी ने पूछा था ये, ठीक है। अनुच्छेद इक्कीस से प्रश्न बनते रहते हैं। प्रश्न क्रमांक संख्या सात पर आ जाइए। मूल अधिकारों के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट गलत है? इन्हें संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इनका वर्णन भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक। और मूल अधिकार में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया। और मूल अधिकारों में समता या समानता के अधिकार को का जो वर्णन है अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक है। यूएसए के संविधान से लिए गए ये करेक्ट है, भाग तीन में है, बारह से पैंतीस तक ये भी करेक्ट है। और इसमें भी छः अब रह गए हैं, तो छः में जो है जो समानता का अधिकार है, समता का अधिकार है, वो अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक है। मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, ठीक है, अब छः रह गए हैं, ठीक है। इनको जो एक हटाया वो चौवालीसवें संविधान संशोधन से हटाया, ना कि बयालीसवें। कौन सा हटाया? संपत्ति का अधिकार, तो ये गलत है। तो मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन अब नहीं, अब तो छः रह गए हैं। और जो हटाया गया है वो एक चौवालीसवें संविधान संशोधन नाइनटीन सेवेंटी एट के द्वारा हटाया गया, संपत्ति का अधिकार मूल अधिकारों की सूची से हटाकर डाल दिया गया है अनुच्छेद तीन सौ के काम है, वो है एक लीगल राइट, कानूनी अधिकार। क्वेश्चन नंबर आठ पर आ जाइए। भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है? तो जिसमें मूल अधिकार है उसी को दी गई है, यानी भाग तीन को। तो संविधान के भाग तीन यानी अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक में मौलिक अधिकारों का विवरण है और संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है। देखिए भारत का जो संविधान है छः मौलिक अधिकार प्रदान करता है। इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से अनुच्छेद में है ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है, मैच करने के लिए पूछ लेगा। समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह, स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस बाईस, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस से अट्ठाईस तक, सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार उनतीस तीस में है, इकतीस को तो हटा दिया गया है, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार है अनुच्छेद बत्तीस में। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। राज्य के जो हाई कोर्ट होते हैं, उच्च न्यायालय होते हैं, रिट जारी कर सकते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण परमादेश, प्रतिषेध उत्प्रेषण, उत्प्रेषण व अधिकार प्रक्रिया, बंदी प्रत्यक्षीकरण परमादेश उत्प्रेषण प्रतिषेध अधिकार प्रत्यक्ष।
देखिए, हाई कोर्ट रिट निकाल सकता है अनुच्छेद 226 के तहत, ये सारे रिट निकाल सकता है और सुप्रीम कोर्ट जो है 32 के तहत निकाल सकता है। तो रिट क्षेत्राधिकार की बात करें तो यह न्यायालय द्वारा जारी किए जाने वाला एक कानूनी आदेश है, ठीक है, कानूनी आदेश है। और सर्वोच्च न्यायालय की बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत, और हाई कोर्ट की बात करेंगे यानी उच्च न्यायालय की तो अनुच्छेद 226 के तहत ये रिट जारी कर सकते हैं। ये दोनों के दोनों न्यायालय बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार प्रक्रिया, ये पाँच प्रकार की रिटें जो है ये लोग निकाल सकते हैं दोनों न्यायालय। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? सामान्य कानूनी अधिकारों के विपरीत मौलिक अधिकारों को देश के संविधान द्वारा गारंटी एवं सुरक्षा प्रदान की गई है और कुछ अधिकार सिर्फ नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं, जबकि अन्य सभी व्यक्तियों के लिए उपलब्ध हैं, चाहे वे नागरिक हों, विदेशी हों या कानूनी व्यक्ति हों, जैसे कि परिषद हो गई, कंपनियां हो गई। करेक्ट है स्टेटमेंट। देखिए पंद्रह, सोलह, उन्नीस और उनतीस, तीस केवल भारतीय नागरिकों को हैं, बाकी जो हैं सभी को हैं। तो फिलहाल ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है? पहला कथन है, मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के मामले में कोई भी पीड़ित व्यक्ति सीधे सुप्रीम कोर्ट की शरण में जा सकता है और राज्य मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध नहीं लगा सकती। देखिए गलत है, लगा सकती है अगर पर्याप्त आधार हो तो और न्यायालय अनुमति दे तो। तो दूसरा स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाएगा, केवल पहला वाला इसमें करेक्ट होगा। तो मूल अधिकार जो हैं वो स्थायी नहीं है, संसद इनमें कटौती या कमी कर सकती है, लेकिन संशोधन अधिनियम के तहत ही करेगी, साधारण विधेयक से नहीं होगा। मूल अधिकार असीमित नहीं है लेकिन बाध योग्य है, राज्य इन पर उचित प्रतिबंध लगा सकता है, ठीक है, हालाँकि कारण जो है वो उचित होना चाहिए, ठीक है, और इसका निर्णय जो है वो अदालत में होगा। इसका कारण जो है उचित है या नहीं, इसका जो निर्णय है वो अदालत करती है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि लगा सकती है राज्य। मूल अधिकार न्यायोचित हैं, जब भी इनका उल्लंघन होता है ये व्यक्तियों को अदालत जाने की अनुमति देते हैं, और मूल अधिकारों के उल्लंघन के मामले में कोई भी पीड़ित व्यक्ति जो है सीधे अनुच्छेद बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट की शरण ले सकता है, सर्वोच्च न्यायालय की। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए, कौन से मूल अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान भी निलंबित नहीं किए जा सकते? तो सारे मूल अधिकार निलंबित हो जाते हैं एक्सेप्ट बीस इक्कीस, ठीक है, अनुच्छेद बीस इक्कीस को छोड़कर, तो बीस इक्कीस इसका उत्तर हो जाएगा। तो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद बीस इक्कीस प्रत्याभूत मूल अधिकारों को छोड़कर अन्य सभी मूल अधिकार निलंबित हो जाते हैं। तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या से मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है? तो ये सब आपको पता होना चाहिए वो कौन से अनुच्छेद है और उस अनुच्छेद में लिखा क्या है ये भी पता होना चाहिए। तो पंद्रह, सोलह, ठीक है, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये मूल अधिकार जो हैं केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। तो धर्म, मूल वंश, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध ये अनुच्छेद पंद्रह है। लोक नियोजन के विषय में अवसर की जो समानता है यह अनुच्छेद सोलह है।
ठीक है, और अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का अधिकार जो है ये अनुच्छेद तीस है। तो ये तीनों के तीनों हैं जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं, विदेशियों को प्राप्त नहीं है। तो देखिए अनुच्छेद पंद्रह भारतीय नागरिकों को है, धर्म, मूल, लिंग, वंश, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध केवल भारतीय नागरिकों को। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता अनुच्छेद सोलह है ये, ठीक है, केवल भारतीय नागरिकों को। अनुच्छेद उन्नीस में उल्लेखित स्वतंत्रता के छह मौलिक अधिकारों का संरक्षण केवल भारतीयों को। अनुच्छेद उनतीस अल्पसंख्यकों की शिक्षा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण केवल भारतीय नागरिकों को। उनतीस है, ठीक है, अल्पसंख्यकों की भाषा लिपि अनुच्छेद उनतीस है, ठीक है, तीस नहीं है, उनतीस है। है सांस्कृतिक अधिकार में भी, क्योंकि पच्चीस से अट्ठाईस तक तो धर्म की स्वतंत्रता, धार्मिक अधिकार है। तो उनतीस तीस बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, कभी इनको इंटरचेंज करके ही पूछ लेता है, ठीक है। अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण अनुच्छेद उनतीस में है, और शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का जो अधिकार है वो अनुच्छेद तीस में है, ठीक है। तो भाषा लिपि की बात जो है पहले हो गई है, उनतीस में हो गई है, और जो उनकी शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का जो अधिकार है वो उसके बाद होगा। इस तरह से रिलेट करके याद रखिए। नंबर फोर्टीन पर आज अनुच्छेद इक्कीस में घोषणा की गई है कि राज्य, क्या घोषणा की गई है? छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। छः से अठारह वर्ष की आयु, आठ से चौदह, छः से सोलह। देखिए एक ही चीज़ चेंज है, बाकी सब कुछ वही है। तो करेक्ट क्या है इसका? अनुच्छेद इक्कीस ए में घोषणा की गई है कि छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। कौन राज्य? तो अनुच्छेद इक्कीस ए में घोषणा की गई है कि राज्य छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा, और यह प्रावधान केवल आवश्यक शिक्षा के एक मौलिक अधिकार के अंतर्गत है, न कि उच्च या व्यावसायिक शिक्षा के संदर्भ में, ठीक है। यह प्रावधान छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो के अंतर्गत शामिल किया गया। ये भी इंपॉर्टेंट है, अलग से पूछा जा सकता है। और एक चीज़ और याद रखिए, और इससे पहले भी छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम से पहले भी संविधान के भाग चार में अनुच्छेद पैंतालीस में बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान था। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की बात कर रहा है। भाग चार क्या है? नीति निर्देशक तत्व है ना, अनुच्छेद पैंतालीस निर्देशक तत्व है, उसमें था प्रावधान। पंद्रह प्रश्न इस टेस्ट में ऐड किए गए हैं। अंतिम प्रश्न है, कौन सा अनुच्छेद किसी व्यक्ति को निरोध एवं गिरफ्तारी से संरक्षण प्रदान करता है? बताइए, इक्कीस, सत्रह, बाईस या चौबीस।
कौन सा है? चौबीस नहीं है, ये तो कारखानों से रिलेटेड है। निजता का अधिकार इक्कीस है, अस्पृश्यता का अंत किया जाता है, यहाँ उत्तर बाईस होगा, ठीक है, अनुच्छेद बाईस। तो अनुच्छेद बाईस जो है किसी व्यक्ति को निरोध एवं गिरफ्तारी से संरक्षण प्रदान करता है। अगर बात करें हिरासत की, ठीक है, या गिरफ्तारी की, तो दो तरह की होती है, दंड विषयक और निवारक। दंड विषयक हिरासत जो है एक व्यक्ति जिसने अपराध स्वीकार कर लिया है और न्यायालय में उसे दोषी ठहराया जा चुका है को दंड देती है, और निवारक हिरासत वह है जिसमें बिना सुनवाई के न्यायालय में दोषी ठहराया जाए। तो पंद्रह प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा, हर दिन प्रैक्टिस करते रहें समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए, ठीक है, धन्यवाद।